दोस्तों नमस्कार मैं हूँ जै और आप देख रहे हैं जैस्तनी ओज महरास्ट में सिवस्तियना के सांसस संजे राउत जिनके उपर पिछले कुछ टाइम से भ्रस्टाचार के घोटालियो को लेकर कई बड़े एक के बाद एक कई बड़े आरोग जो है लगाए गए खास कर कि इसमें बड़े पॉल्टीसियन के दोरा संजे राउत के उपर निशाना साथ आ गया और इनके उपर जो है चेंटरल एजनसी के दोरा कारवाई करने की डिमांड भी की गई बाइदावे अभी तक कोई भी कारवाई इनके खलाब में तो हुई नहीं है लेकिन कल संजे राउ सीधा सीधा बहुत ही जादा गुश्चे में आ गए और उन्होंने मीडिया के सामने आकर बोला कि वो आज के लिए यानि कि आज मंगलवार के लिए एक प्रेस कॉंफरेंस करेंगे शीधा भौन में और उसमें बीजेपी नेतावा को पूरी तरह से एक्सपोज कर देंगे और इसके बाद बीजेपी के दो से तीन नेता जो है वो जेल के अंदर भी जाएंगे बाइद अब इस बात को लेकर क्रीट सोमया जिनके दोरा कई बड़े आरोब जो है इनके उपर लगाये गए हैं उनके दोरा जो है इस पर रिपलाई दिया गया है उनके दोरा बोला गया है कि हम जो है वेलकम करते हैं संजे राउद ने जो बोला है कि वो press conference में बीजेपी निताओं को पूरी तरह से expose कर देंगे जिसके बाद वो जेल में जाएंगे तो हम उनके इस statement को पूरी तरह स्वागत करते हैं साथ में ही उनके press conference जो कि वो आज करेंगे उसको भी हम देखेंगे और उनका स्वागत करते हैं कि वो जो है हमारे निताओं को लेकर खुलासा करें अब देखते हैं उनके दोरा क्या खुलासा किया जाता है साथ में ही जो किरीड सोमया है इनके दोरा बोला गया कि हमने जो है संजे राओत की जो घोटाले की लिस्ट है वो पब्लिक के सामने कर दी है जैसे ही हमने संजे राओत की घोटाले की लिस्ट पब्लिक की उसके बाद जो है संजे राओद पूरी तरह से घुष्चे में हैं, पूरी तरह से बोखला गए हैं, अब वो कुछ भी statement दे रहे हैं और रही बास संजे राउत के दोरा दी गई धमकी का कि वो जो है नेताओं को पूरी तरह से पोज़ कर देंगे बीजेपी नेताओं को तो वो बस पूरी तरह से अपवा है वो सिर्फ और सिर्फ ऐते बारिस हैं जो कि सिर्फ गरस्ते हैं बरस्ते नहीं मतलब कि इनके दोरा सीधा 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 संजे राओत के उपर ही निशाना धादा गया है और बोला गया है कि संजे राओत सिर्फ और सिर्फ बकवास कर रहे हैं मतलब कि सिर्फ और सिर्फ इस तरह की बाते बोल रहे हैं कि वो महाराज में बीजेपी नेताओं को परबास कर देंगे लेकिन रियल्टी में उनके पास ऐसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ और सिर्फ अफवा पहलाने की कोशिश कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि इस तरह अगर वो करेंगे तो उनके खिलाफ में जो कारवाई करने की डिमांड की जा रही है वो नहीं होगी किरीट सोमया के दोरह ये भी बोला गया कि हमने संजे राउत की जो घोटाले की लिस्ट है जैसे की जंबो कोविट सेंटर में जो घोटाला किया गया है सुजीत पार्टकर के साथ में इनका रिलेशन क्या है प्रबीन राउत के साथ में इनका रिलेशन क्या है इनकी बेटियों का क्या रिलेशन है और ये सारा जो विजनेस को लेकर जो आरो पिछले कुछ दिनों से लगाए गये हैं इसको लेकर उन्होंने बताया कि हमने इसको लेकर इनके खिलाब में पूरी तरह से इनकी पूल खोल दी है इनकी पूरी घोटावलों की लिस्ट जो है पब्लिक कर दी है जिसकी जासे ये पूरी तरह से घुसाये हुए हैं और ऐसा कुछ भी नहीं है बाइदाबे उनके दोरह ये भी दावा किया गया है कि संजे राउट जो है उनको जवाब देना चाहिए जो भी हमने उनके उपर आरोप लगाए हैं पहले वो इस बात का जवाब दें और बीजेपी नेताव के वो इस्पोच करने की बाद तो भूली जाएं वो सिर्फ और सिर्फ इसी तरह की किया जाएगा क्योंकि इससे पहले आप लोगों ने देखा होगा नवाब मलिक ने भी इसी तरह का कुछ स्टेटमेंट दिया था लेकिन रियल्टी में जब उन्होंने जो जो खुलासे किये थे उस पर कोई भी कारवाई नहीं हुई मतलब कि उस पर बहुत ज्यादा दम न हैं और वीडियो को जाए जादा सेयर करें साथ में अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर पेस्ट कर दें